इंग्लीज बोलने वाले देसों में भारत का कौन सा इस्थान है? हमें सपना क्यों आता है? ऐसा कौन सा जेल है जिसमें कैदी भाग जाने पर उसे सजा नहीं बलके छोड़ दिया जाता है? खाना खाने के बाद तूरंद पानी क्यों नहीं पीना चाहिए? और भोजन कितने टाइम में पूरी तरह से पच जाता है? हमें सपना याद क्यों नहीं रहता? जन्वली हमें सपना इसलिए याद नहीं रहता क्योंकि जब हम सपना देखते हैं तो अधूरे नीद में होते हैं ना पूरी तरह के से नीन में होते हैं ना ही जागे हुए होते हैं और सपना में कुछ ऐसा घटना घटित हो जाता है जिसके कारार से नीन अचानक से खुल जाता है जिसे हमारे माइंड से पूरा सपना खतम ही हो जाता है और हमें कुछ याद नहीं रहता जन्वली किसी को पता नहीं कि हमें सपना क्यों आता है पर एक तरक से पता लगाया गया है कि जब हम सोते हैं उस टाइम हमारे दिमाग में जो कुछ भी चलता है वह हमारे सपने की रूप में हमें दिखाई देता है और सपना जो है नन्नीन पूरी होती है अरना ही जर्मनी के जेल में अगर कोई वेक्ती भाग जाता है तो उसे हमेशा के लिए छोड़ दिया जाता है ना कि उसे सजा दिया जाता है वहां का मानना ये है कि वहां के लोग अगर भाग जाते हैं तो वहां के सरकार का मानना है कि हर इंसान को स्वसंत्रता का अधिकार है करके उसे बाइज़ छोड़ दिया जाता है उसे कोई सजा नहीं दिया जाता है खाना खाने के बाद तुरंट पानी इसलिए नहीं पीना चाहिए, क्योंकि पानी अगर हम खाना खाने के बाद पीते हैं, तो हमारे पाचन क्रिया पर प्रभाव डालता है, खाना खाने के साथ साथ ही पानी को पीना चाहिए, क्योंकि पानी जब खाने के साथ मिक्सित होता है तो पाचन क्रिया में बहुत लाब दायक होता है और हमारे सेहत के लिए भी बढ़िया होता है और खाना खाने के बात पानी पीने से हमारे सेहत में बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है पाचन क्रिया पर खास और पहले नमबर पर अमरीका है जहां सबसे ज़्यादा इंगलीज बोला जाता है उसके बाद सेकेंड नमबर पर इंडिया आता है और यहां सबसे ज़्यादा इंगलीज बोला जाता है जो सेकेंड नमबर पर है पर यहां इंडिया में हिंदी और तरह तरह के भासा है पर इंगल तॉलेट से अधिक बैक्टरिया होते हैं जिसे हम डेली यूज करते हैं और हमारे हाथ में और हमेशा हम अपने पास ही रखते हैं मोबाइल को और हमें पता भी नहीं होता कि उसमें कितने बैक्टरिया हैं एक तॉलेट से अधीक बैक्टरिया मोबाईल में उपस्थित होता है जो अपने हाथ में अपने साथ हमेशा रखते हैं